दोस्तों, भारत के longest greenfield road project में से एक प्रोजेक्ट जिसके ओवरऑल कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट लगभग पचपन हजार करोड़ रुपए है, तीन फेज में बनाया जा रहा है, जिसमें दो फेज का काम कंप्लीट हो गया है और तीसरे फेज का काम भी इसी साल दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। नेशनल और इंटरनेशनल ट्रेड के लिए यह फास्ट लॉजिस्टिक गेटवे क्रिएट करेगा, जिसमें यह देश के सबसे बड़े कंटेनर पोर्ट जेएनपीटी को कनेक्ट करेगा नागपुर के मिहान से। मिहान देश का first multi product special economic zone है। इसके अलावा यह देश के मेजर फ्रेट कॉरिडोर को कनेक्ट करेगा, जिसमें Delhi Mumbai industrial corridor, Bengaluru Chennai economic corridor, western dedicated freight corridor, eastern dedicated freight corridor, Chennai Vizag economic corridor और गोल्डन क्वाड्रिलेटरल को। तो दोस्तों, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कनेक्टिविटी के लिहाज से देखा जाए तो यह देश के सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में मेजर रोल प्ले करेगा। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, यह है 701 किलोमीटर लंबा mumbai nagpur expressway, जिसे Samruddhi Mahamarg और हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे महाराष्ट्र Samruddhi Mahamarg के नाम से भी जाना जाता है। यह सिक्स लेन expressway है, बाद में इसको एट लेन भी किया जा सकता है। यह महामार्ग महाराष्ट्र के दो मेजर सिटी को कनेक्ट कर रहा है, नागपुर और मुंबई को, जो महाराष्ट्र के दस जिलों से होकर गुजरेगा। इस प्रोजेक्ट को तीन फेज में इंप्लीमेंट किया जा रहा है Maharashtra state road development corporation MSRDC के द्वारा। पहले दो फेज का कार्य पूरा हो चुका है। पहले फेज में नागपुर से शिरडी के बीच expressway का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बाईस को किया। वहीं दूसरे फेज में शिरडी से भरवीर खुर्द तक का उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने किया मई दो हज़ार तेईस में। तीसरे फेज का भी काम बहुत तेजी से हो रहा है और इसे भी दिसंबर तक कंप्लीट कर दिया जाएगा। और इस expressway को कई सारे आधुनिक तकनीक से लैस किया जा रहा है, जो हमारे वर्तमान और भविष्य की जरूरतों को पूरा करेगा।